स्वाभाविक रूप से आप सबको समय दिया गया था कि दो बजे आएंगे, लेकिन मैं संयोग से लगभग पौने दो बजे आ गया। और जब यहाँ पर आया तो बताया गया कि अभी आप कुछ देर तक प्रतीक्षा करिए क्योंकि अभी लोग आ रहे हैं, और आ तो अभी भी रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों ने ये कहा कि मैंने कहा कि जो अभी आ रहे हैं समय से पहले आ चुके हैं वो भी समझदार हैं, और जो समय पर आने वाले हैं वो भी समझदार हैं, और मुझे लगता है वो ज़्यादा समझदार हैं, क्योंकि एक आजकल एक प्रचलन चल गया है कि जब नेता आता है तो जो समय देता है वो समय पर नहीं पहुंचता, और इसी कारण लोग मान करके चलते हैं कि आधा घंटा तो बहुत मामूली बात है। और कई कई जगह तो जो बड़े बड़े कार्यक्रम होते हैं उसमें लोग कहते हैं नहीं नहीं एक घंटा एक घंटा, यदि आपको दो बजे के समय दिया है अर्थात वो कोई भी होगा नेतागण वो आपके पास तीन बजे आएगा, स्वाभाविक है। मैंने इसलिए कहा कि जो देर से भी आ रहे थे अर्थात दो बजे के बाद तक भी आ रहे हैं वो ज़्यादा समझदार हैं। लेकिन मेरे मन में एक अभिलाषा थी, और कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे जब मैं अंदर प्रतीक्षा कर रहा था कि वे लोग आ रहे हैं कि अभी आ चुके सभी, तो उन्होंने कहा कुछ अभी कुर्सियां खाली हैं, आपको क्यों उतना उतावलापन है। तो उनसे मैंने ये अपने दिल की बात कही कि मैं गुना आया हूं, गुना में मेरे बड़े भाई साहब यहाँ पर रहते हैं, पिछले कई वर्षों से चालीस पैंतालीस वर्षों से वो रह रहे हैं, सरकारी नौकरी में थे, उन्होंने अपना मकान बनाया हनुमान नगर में। मैं भी कई बार आया हूँ, लेकिन मेरे मन में उतावलापन इसलिए था कि जिस भाई से मिलना एक बात है, लेकिन उस दृष्टि से मैं सोचता था कि गुना का हमारा हर नागरिक या तो बड़ा भाई होगा या छोटा भाई होगा, और इसलिए एक अपना परिवार में आपको भी लगता होगा कि जब परिवार वालों से मिलने की बात आती है तो एक थोड़ा बहुत दिल में उतावलापन होता है कि हम कितनी जल्दी पहुंचे, कितनी जल्दी उनकी हम खैर ख्वाह लें, कितनी जल्दी उनके साथ में हम संवाद स्थापित करें, और इसलिए मेरे मन में वो बात थी। लेकिन जब मैं यहाँ पे आया तो सचमुच ये बात कहने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा पूरे मध्य प्रदेश से बहुत पुराना लगाव है। और कभी-कभी जब मैं आता था तो मैं कहता था कि कुछ लोग पूछते थे कि भाई आप उत्तर प्रदेश के निवासी हो, उत्तर प्रदेश में जन्मे, लेकिन आप मध्य प्रदेश में इतनी। मैंने कल सागर में था, वहाँ भी मैंने कहा कि मुझे नहीं लगता है कि मध्य प्रदेश का ऐसा कोई भी जिला होगा जहाँ तक मैं पहुँचा नहीं। और एक इसीलिए मैं कहता था कि उत्तर प्रदेश का मैं निवासी हूँ, उत्तर प्रदेश मेरी जन्मस्थली, लेकिन मध्य प्रदेश को स्वाभाविक रूप से मैं अपना दूसरा घर मानता था। अब उस दूसरे घर में कभी-कभी लोग कहते थे क्यों मानते हो। एक तो उदाहरण मैंने इसलिए दे दिया कि गुना के हर नागरिक या तो मेरा छोटा भाई है या मेरा बड़ा भाई है, और इसलिए स्वाभाविक है कि मध्य प्रदेश में आता रहूं, बार बार आऊं, ये मेरी इच्छा भी होती है। ये बताया गया मुझे यहाँ आने पर, मुख्यमंत्री जी ने भी बताया कि आप ऐसे पहले राष्ट्रपति हैं जिनका कि पिछले सत्तर वर्षों में गुना आना हुआ। स्वाभाविक है, राष्ट्रपति नहीं है, राष्ट्रपति की एक मर्यादा और इतने जिलों में जिले मुख्यालय तक पहुंचना संभव नहीं है। लेकिन एक यहाँ गुना से संबंध राष्ट्रपति का सीधा संबंध नहीं है, बल्कि यहाँ पर गुना आने का संबंध Ram Nath Kovind से है। अभी मध्य प्रदेश में पिछले पंद्रह दिन पहले मैं बाबा साहब भीमराव रामजी अंबेडकर की जन्मस्थली महू की यात्रा करने का मुझे सौभाग्य मिला था। आज फिर आपके बीच आकर मुझे प्रसन्नता हुई है। मध्य प्रदेश बाबा साहब की जन्मभूमि तो है ही, एक और विशेषता है, भारत रत्न से अलंकृत पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी भी यहीं ग्वालियर में पले बढ़े और आगे चल करके उन्होंने देश को योग्य नेतृत्व दिया। और इसी के साथ मैं जोड़ दूं कि गुना की एक और विशेषता है। मित्रों, शायद हम समझते नहीं हैं, कभी-कभी एक कहावत होती है कि घर का जोगना जोगी जोगना आन गांव का कहावत है ना। रमेश चंद्र लाहौटी के बारे में उनको हम मानते हैं, गुना के निवासी थे, वकालत करते रहे, हाई कोर्ट पहुंच गए, सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। मित्रों, मैं मानता हूं कि शायद ये गुना के लिए ऐतिहासिक घटना थी कि आपके नगर के श्रीमान रमेश चंद्र लाहौटी इस देश के चीफ जस्टिस रहे। बहुत बड़ी बात है। और मैं नहीं समझता हूं कि आगामी जो निकट भविष्य है उसमें कोई यहाँ का व्यक्ति निकल करके हाई कोर्ट तक पहुंच सके तो एक संभावना बनती है, लेकिन भारत का मुख्य न्यायाधीश बन सकेगा ऐसी मुझे संभावना नजर नहीं आती। और इसलिए मैं गुना को और भी मैं तरजीह इसलिए भी देता हूँ।
गुना का ये नगर और भी एक विशेषता है, जन जन में लोकप्रिय रही श्रीमती विजयराजे सिंधिया की कर्मभूमि रहा है। उन्होंने त्याग किया, उन्होंने राजसी सुख सुविधाओं को त्याग कर जनसेवा को अपनाया था। गुना शहर मेरे लिए नया नहीं है, ये मैंने आपको पहले भी बताया और कई बार आ चुका। राष्ट्रपति के रूप में जैसा मैंने आपसे निवेदन किया, अपने घर जैसे नगर में आकर और गर्मजोशी से भरा आप सबका स्वागत पाकर मैं हृदय से अभिभूत हूँ। इस स्वागत सत्कार के लिए मैं आप सभी को धन्यवाद देता हूँ। मध्य प्रदेश सांस्कृतिक रूप से अति समृद्ध है। इतिहास, धर्म, अध्यात्म, संस्कृत, संगीत और शिल्पकला के क्षेत्रों में यह प्रदेश अग्रणी रहा है। बुंदेलखंड की धरती पर रानी अवंतीबाई और झलकारी बाई ने जन्म लिया। मध्य प्रदेश में ही तांतिया भील का जन्म हुआ, जिन्होंने आदिवासियों और वंचितों पर हो रहे अत्याचार का सशक्त विरोध किया। लोग प्यार से उन्हें तांतिया मामा भी कहते थे। और आज मध्य प्रदेश की जनता अपने मुख्यमंत्री जी को मामा कहती है। जनता अर्थात मध्य प्रदेश की बेटियां, स्वाभाविक है, उनका अधिकार भी है, क्योंकि इसलिए क्योंकि मुख्यमंत्री जी उनकी शिक्षा की, उनके स्वास्थ्य की, उनकी विवाह की और न जाने कितनी उनके सभी कुछ जितनी भी हो सकती हैं उन सब की वो अपने भांजियों की चिंता करते हैं। इसलिए स्वाभाविक है कि मुख्यमंत्री को भी आज मध्य प्रदेश की बेटियां अपना मामा कहती हैं। मित्रों, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी का यह क्षेत्र अनेक स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों की जन्मभूमि और कर्मभूमि भी रहा है। कहा जाता है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के वीर सिपाही तांतिया टोपे रानी लक्ष्मीबाई के मुंह बोले भाई थे। उनका बलिदान निकटवर्ती नगर शिवपुरी में अप्रैल अठारह सौ उनसठ में हुआ था। इसी गुना शहर में जन्मे श्री सागर सिंह सिसोदिया, उनको हम कैसे भूल सकते हैं, जो जो क्रांति का जिस क्रांतिकारी ने आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिया था। मध्य प्रदेश ने भारत को दो दो न्यायाधीश दिए हैं। एक का तो मैंने जिक्र किया, लेकिन एक दूसरे भी मध्य प्रदेश से ही गए थे जो स्वर्गीय हो चुके हैं, न्यायमूर्ति श्री जे एस वर्मा। इस प्रकार ये मध्य प्रदेश का सौभाग्य है कि आपके प्रदेश ने इस उच्च high highest judiciary of the land, उनको हमें दो दो चीफ जस्टिसेस दिए हैं।
लाहोटी साहब से मेरा पूर्व परिचय भी है और संयोग से एक बार जब वो मिले रिटायर होने के बाद में Rashtrapati Bhavan में मैंने आमंत्रित किया, तो मैंने पूछा कि लाहोटी जी मुझे ध्यान नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि जब मैं गुना जाता था, दो दो तीन तीन दिन रुकता था, तो मुझे लगता है कि आपके परिवार में मैं गया हूँ। उन्होंने कहा कुछ आपको हमारे मकान का हुलिया कुछ पता है? मैंने कहा संभवतः मुझे याद है कि आपकी माता जी थी, वृद्ध अवस्था में थी, और जिस समय मैं मकान में घुसा एक बड़ी सा एक बड़ा कमरा था, उसके अंदर वो बैठी हुई थी और उसके अंदर से फिर हमें फिर ले गए, एक आंगन मिला, आंगन में वो जा कर के उन्होंने कहा कि उनको यहाँ बुलाइए। मैं वहाँ गया, उनका मैंने उनको प्रणाम किया, लेकिन ये तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, आप मेरे ही घर में गए थे। तो मैंने कहा ये तो संयोग की बात हो गई कि मैं आपसे परिचय बाद में हुआ, लेकिन मैं आपके घर और आपकी माता श्री का आशीर्वाद लेकर के मैं पहले आ गया। मित्रों, विगत वर्ष में मध्य प्रदेश की कृषि विकास दर देश में सबसे अधिक रही है। हाल ही में मध्य प्रदेश को केंद्र सरकार द्वारा कृषि कर्मण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके लिए प्रदेश के किसान भी बधाई के हकदार हैं। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि अपने कार्यों में सरकार को राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल का मार्गदर्शन प्राप्त हो रहा है, जिन्हें गुजरात में सार्वजनिक जीवन में सफलतापूर्वक योगदान करने का दीर्घकालीन अनुभव है। गुना शहर हम सब लोग जानते हैं इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है। गुना शहर भी चार लेन के राजमार्ग से जुड़ा हुआ है। परिवहन की दृष्टि से गुना की स्थिति बहुत महत्वपूर्ण है। ग्वालियर से इंदौर के रास्ते में ये लगभग बीचों बीच पड़ता है, इसलिए एक शहर के रूप में इसके विकास की बहुत संभावनाएं हैं। पिछले कुछ वर्षों में भारत के पर्यटन मानचित्र पर मध्य प्रदेश ने प्रभावशाली उपस्थिति दर्ज कराई और पिछले तीन वर्षों से उसे बेस्ट टूरिज्म अवार्ड प्राप्त हो रहा है। गुना शहर भी पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। स्थानीय तौर पर धार्मिक पर्यटन स्थलों जिनका उल्लेख किया गया, विशेषकर टेकरी मंदिर, बीसभुजा देवी मंदिर को विकसित किया जा सकता है। पिछली बार जब मैं यहाँ पर गुजरात बिहार का राज्यपाल था, तब भी मेरा दो हज़ार सोलह में एक बार आना हुआ था और सलूजा जी ने मुझे आग्रह किया कि एक बार आप ज़रूर टेकरी मंदिर में चलें। मैं गया उनके साथ और मुझे बहुत अच्छा लगा। अच्छा इसलिए लगा कि जब मैं बीस वर्ष पहले जब मैं उसी टेकरी मंदिर में गया था और जब दो साल अभी दो साल पहले मैं गया तो बिल्कुल एक उसको जिसकी स्मार्ट सिटी, वो स्मार्ट टेम्पल हम उसको ये नाम दें तो इसकी अतिशयोक्ति नहीं होगी।
मित्रों, ये जो स्मार्ट सिटी की कल्पना है वो इसी से आपको मैंने उदाहरण दे करके बताई। वो बीस साल का जो टेकरी मंदिर था और जो आज का टेकरी मंदिर है उसमें एक अंतर क्या है, यही अंतर आपको जब गुना जिस समय मिनी स्मार्ट सिटी बन जाएगा वो उसमें आपको दिखाई पड़ेगा कि दस साल और बीस साल पहले गुना की क्या स्थिति थी और दो हज़ार उन्नीस, बीस, इक्कीस में इसकी क्या स्थिति होगी। गुना के पास ही माधव राष्ट्रीय पार्क और करेड़ा पक्षी अभयारण्य है। इन वन्य जीव स्थलों के साथ गुना और ग्वालियर के आसपास के धार्मिक, ऐतिहासिक और पर्यटन स्थलों को आपस में जोड़ा जा सकता है। इससे रोजगार भी बढ़ेगा और खुशहाली भी बढ़ेगी। देवियों और सज्जनों, शहरों का भारत की अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा योगदान होता है। इसीलिए शहरों की दिशा दशा सुधारने के लिए भारत सरकार ने स्मार्ट सिटी परियोजना शुरू की है। इस परियोजना के तहत चुनिंदा शहरों में उत्कृष्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, आर्थिक गतिविधि, सांस्कृतिक वातावरण और शहर की अपनी विशिष्ट पहचान का एक समेकित इकोसिस्टम तैयार किया जा रहा है। इसके लिए चुने गए पूरे देश भर में सौ शहरों में से मध्य प्रदेश के सात शहर हैं, सेवन सिटीज। राज्य सरकार ने दूरदर्शितापूर्ण निर्णय लेते हुए राज्य स्तर पर मिनी स्मार्ट सिटी परियोजना शुरू की है। मुझे खुशी है कि गुना शहर में भी मिनी स्मार्ट सिटी परियोजना की आज शुरुआत हो रही है। मुझे विश्वास है कि इससे नगरवासियों की सुख समृद्धि के नए नए रास्ते खुलेंगे। इस उपलब्धि के लिए सभी नगरवासी और मध्य प्रदेश सरकार को मेरी बहुत बहुत बधाई। हम जानते हैं कि किसी भी स्मार्ट सिटी के लिए स्वच्छता एक अनिवार्य शर्त है। और कल मैं किसी एक न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था और स्मार्ट को यदि हमारे लाहौटी साहब ने बहुत अच्छे ढंग से उसका एक चित्रण किया था, परिभाषा दी थी, लेकिन मैं उसमें एक और चीज़ जोड़ना चाहता हूँ। स्मार्ट कब हम कहते हैं? हम इंडिविजुअल अपने को स्मार्ट कहें। जब हम घर में रहते हैं, किसी शादी ब्याह में जाते हैं तो स्मार्ट बन के जाते हैं। कहीं हम नौकरी पेशे के लिए इंटरव्यू देने जाते हैं तो स्मार्ट बन के जाते हैं। कहीं हम अपने रिश्तेदारों के यहाँ या ससुराल में जाते हैं तो स्मार्ट बन के जाते हैं। कैसे बनते हैं? उस दिन हम नहाएंगे भी, दाढ़ी अगर होगी थोड़ी बहुत तो दाढ़ी जरूर बनवाएंगे, घर में नहीं बनेगी तो बाजार में जाके बनवाएंगे, उसके बाद हम ससुराल पहुंचते हैं। जूते में अगर पॉलिश नहीं है तो पॉलिश भी करवा के जाएंगे। और इस प्रकार से आप देखेंगे कपड़े भी हमारे साफ सुथरे होंगे, वो चाहे भले कई दिन के रखे हों, धुले हुए कपड़े, चकाचक कपड़े, वो पहन करके जब हम जाते हैं तो आपका कोई दोस्त भी मिलेगा तो वो ये कहेगा कि मित्र आज तो आप बहुत स्मार्ट लग रहे हो।
और ये स्मार्ट की जो कल्पना है आप इसी से समझ सकते हैं। और जिस दिन कोई निकलेगा यहाँ से, इस गुना शहर से, और वो कहेगा कि ये गुना जो बीस साल पहले का था, दस साल पहले का था, आज गुना में बहुत बदलाव आ गया है। और सचमुच में धीरे धीरे बदलाव आ रहा है। मुझे खुद जानकारी है, जब हम शिवपुरी से चलते थे तो एक सिंगल रोड हुआ करता था यहाँ तक आने के लिए, और बीच में आते थे। अभी तो बाईपास बन गया है, बहुत कुछ है। जिनको गुना शहर से कोई लेना देना नहीं है वो सीधे निकल जाते हैं इंदौर के लिए। लेकिन उस समय था ये ये चीज़ है। लेकिन ये जो बदलाव आपको देखने का मिलेगा, एक ग्वालियर की घटना का मैं उल्लेख करना चाहूँगा। कल ही मैंने एक किसी समाचार पत्र में ग्वालियर के निवासी श्री राजेंद्र शर्मा जी के बारे में सुना और उसमें बताया गया कि वो लगभग चालीस सालों से अपनी गली में खुद ही सफाई करते हैं। पेशे से वो वकील हैं, सुबह उठते हैं, उनकी गली में हो सकता है पंद्रह मकान होंगे, बीस मकान होंगे, लेकिन एक जगह से लेकर के और झाड़ू लगाना, पानी डालना, साफ सफाई रखना। और ये देखिए, संयोग देखिए, वर्तमान में आज की तारीख में उनकी पत्नी ग्वालियर नगर निगम की पार्षद है, लेकिन उसके बावजूद भी लोग उनको ताने कसते हैं कि वकील साहब क्या कर रहे हो, आप तो अपनी इज्जत का ध्यान रखिए, आप अपनी पत्नी पार्षद है उनका ध्यान रखिए, पूरे नगर निगम का ध्यान रखते रखिए, आप तो इस इतनी बेशर्मी करते हैं। तो राजेंद्र शर्मा जी आज भी कहते हैं कि मेरी पत्नी जो है वो उसकी जो यहाँ चुनी गई है पार्षद, अच्छी बात है, वो केवल इस गली के लिए नहीं चुनी गई है, बल्कि पूरा जो हमारा पार्षद का जो इलाका है जिसको आप वार्ड कहते हैं, उस वार्ड की चुनी गई है, उसको वो जिम्मेदारी है। लेकिन मैं अपनी जिम्मेदारी को कैसे भूल सकता हूँ। मित्रों, ये मुझे एक ऐसा लगा कि इससे वो कितनी हम सब प्रेरणा ले सकते हैं, कितनी प्रेरणादायक चीज़। आज भी व्यक्ति वो पेशे से वकील होते हुए भी, उसकी पत्नी पार्षद होते हुए भी, और फिर भी सुबह सुबह जो है उठ करके और झाड़ू लगाता है और पानी से साफ करता है, क्योंकि उसको अपने हृदय में, और आज ये बात कही जाती है ग्वालियर में कि यदि आपको साफ सुथरी गली देखना है तो वो राजेंद्र शर्मा वकील साहब की गली है, उसको देखिए जाके। कितना गौरव होता है उस व्यक्ति को, कितना गौरव। और ग्वालियर के नगर के लोग, हमारे जयभान सिंह पवैया भी वहीं से हैं, सौभाग्य से, कितना सब लोगों को उनको अपने नगर पर गौरव होता है। ऐसे सामान्य नागरिकों के असामान्य योगदानों से गांव, नगर, राज्य और देश को बहुत लाभ पहुंचता है। मित्रों, अंत में आप सबने जो आदर और सत्कार मुझे प्रदान किया, उसकी यादें मेरे मन में सदैव ताज़ा रहेंगी। मध्य प्रदेश के निवासियों के सुखी एवं समृद्ध जीवन के लिए मैं अपनी शुभकामनाएं देता हूं। और अंत में जिस भवन में मैं रहता हूँ उसको लोग Rashtrapati Bhavan कहते हैं। वो Rashtrapati Bhavan केवल केवल मेरा नहीं है, वो Rashtrapati Bhavan भारत की धरोहर है और उसमें हर भारतवासी का उतना ही अधिकार है जितना कि Ram Nath Kovind का है। और इसलिए मैं आपको आमंत्रित करता हूं, जब भी आप दिल्ली आएँ तो कोशिश करिएगा कि एक बार Rashtrapati Bhavan वो आपकी धरोहर है, आप उसको देखिए, आप उसमें आइए। इसलिए मैं आप सबका वहाँ पर भी स्वागत करता हूँ। पहले कहा जाता था कि Rashtrapati Bhavan सप्ताह में एक दिन खुलता था जनता के लिए। जब से मैं आया, क्योंकि मैं उस आप सबके बीच से निकल करके आया हूँ, तो मुझे लगा कि Rashtrapati Bhavan देखने का अवसर जब मैं सांसद बना था, राज्यसभा सांसद, तब मुझे अवसर मिला था। तो मुझे लगता है कि इसका मतलब है कि जो सांसद और विधायक नहीं होगा, कोई नेता नहीं होगा, उसको Rashtrapati Bhavan देखने का मौका नहीं मिलेगा। ये कैसा अन्याय है! ये देश की धरोहर है, हर देशवासी का उस पर अधिकार है। इसलिए मैं आप सबको भी आमंत्रित करता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद।